हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग का प्रिपरेशन अच्छा से चल रहा होगा। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में देखने वाले Ntpc का जो एग्जाम पीटी का हुआ है, जो परीक्षा तिथि एक चार दो हज़ार इक्कीस को हुआ 2nd shift में, उन सभी क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाले हैं। इसमें मैथ रीजनिंग छोड़कर बाकी सभी क्वेश्चन का डिस्कस किया जाएगा, जो कि 40 क्वेश्चन इसमें होगा। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं परीक्षा तिथि एक चार दो हज़ार इक्कीस का 2nd shift का क्वेश्चन। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों को साथ भी शेयर कर दीजिए। आपको इसमें Current affairs और Statics GK से संबंधित आपको क्वेश्चन मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं ये एक चार दो हज़ार इक्कीस का 2nd shift का क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो ये ताप्ती नदी का उद्गम स्थल है तो यह सतपुड़ा में है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सतपुड़ा में। दोस्तों इसमें जो भी आंसर कराया जाएगा वो टीसीएस के द्वारा दिया गया है, तो यही क्वेश्चन का आंसर आपको मिल, मिलेगा। और कोई भी अगर त्रुटि है तो ये आपको आंसर नया आने के बाद आपको उसमें संशोधन किया जाएगा। अभी जो क्वेश्चन का आंसर दिया गया है वो उसी के आधार पर आपको कराया जा रहा है। तो दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो यह जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जो दिल्ली चलो का नारा दिया था तो यह दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। इसका राइट आंसर होगा option number B, Subhash Chandra Bose. Question number तीन है, गर्मियों के मौसम में समाप्ति के समय विशेषकर केरल और कर्नाटक में पूर्व मानसूनी वर्षा होना अत्यंत आम है। इसे प्रायः किस नाम से संदर्भित किया जाता है? तो यह संदर्भित किया जाता है आम वर्षा से। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आम वर्षा। क्वेश्चन नंबर चार है, जो कि टाइपिंग इंग्लिश में किया हुआ है, इसे देखते हैं। Which part of Hindu temple incorporates space for large number of worship pieces? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मंद मंडापा। इसका राइट आंसर होगा option number D, mandapa. Question number पाँच है, हैदर अली कहाँ का शासक था? तो यह हैदर अली शासक था, तो यह शासक मैसूर का शासक था। इसका राइट आंसर होगा option number C, Mysore. Question number छः है, इनमें से कौन सा नाभिकीय शक्ति रिएक्टर गुजरात में स्थित है? तो ये नाभिकीय शक्ति रिएक्टर जो गुजरात में स्थित है, जो काकरापारा है। इसका राइट आंसर होगा option number D, Kakrapar. Question number सात है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति जवाबदेह होती है? तो जो मंत्रिपरिषद होता है वो सामूहिक रूप से यह लोकसभा के प्रति जवाबदेह होता है। इसका राइट आंसर होगा option number B, Lok Sabha. Question number आठ है, आइजक न्यूटन द्वारा गति के कितने नियम प्रतिपादित किए गए थे? तो ये न्यूटन द्वारा गति के यह तीन नियम प्रतिपादित किए गए थे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तीन। क्वेश्चन नंबर नौ है, खाली स्थान फिल्म कुंझांगल को पचासवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव रोइट्स 2021 में टाइगर पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया है तमिल। इसका राइट आंसर होगा option number A Tamil. Question number दस है, पृथ्वी का कौन सा भाग मैग्मा का मुख्य स्रोत है? तो पृथ्वी का जो मैग्मा भाग है भाई वो भाग है तो यह मेंटल। इसका राइट आंसर होगा option number D mantle. Question number ग्यारह है, P S L V C सैंतीस ने कितने उपग्रहों को सफलतापूर्वक सूर्य समकालीन कक्षाओं में ले जाकर स्थापित करके एक रिकॉर्ड बनाया है? तो ये 104 उपग्रहों को यह किया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 104। क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना इनमें से किसके निवेश को बढ़ावा देने के लिए संचालित एक प्रमुख कार्यक्रम है? तो यह है खाद्य प्रसंस्करण को बढ़ावा देने के लिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी खाद्य प्रसंस्करण। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत में उदारीकृत विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली की स्थापना किस वर्ष की गई? तो यह भारत में जो उदारीकरण विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली की स्थापना की गई तो वह वर्ष है उन्नीस सौ बिरानवे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ बिरानवे। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत ने अपने पहले उपग्रह का प्रक्षेपण कब किया था? तो यह भारत ने अपना पहला उपग्रह का प्रक्षेपण यह उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को किया था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर, जो उपग्रह था आर्यभट्ट। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, उन्नीस सौ अड़तालीस में अर्ली इंडस सिविलाइजेशन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो यह उन्नीस सौ अड़तालीस में जो अर्ली इंडस सिविलाइजेशन नामक पुस्तक लिखा गया तो यह लिखा है तो यह अर्नेस्ट मैके ने लिखा है। इसका राइट आंसर होगा option number A Ernest Mackay. Question number सोलह है, शिक्षित बेरोजगार युवाओं के लिए स्वरोजगार के अवसरों का सृजन करने के लिए प्रधानमंत्री रोजगार योजना किस वर्ष लागू की गई? तो यह प्रधानमंत्री रोजगार यह जो शिक्षित बेरोजगार युवाओं के लिए जो स्वरोजगार के अवसरों का सृजन करने के लिए प्रधानमंत्री रोजगार योजना यह लागू किया गया तो यह वर्ष है उन्नीस सौ तिरानवे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ तिरानवे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, पद्मावत वत के रचयिता कौन है? तो यह पद्मावत के रचयिता यह है तो इसका नाम है मलिक मोहम्मद अली। इसका राइट आंसर होगा option number A Malik Mohammad Ali. Question number अठारह है, मैंग्रोव वन कहाँ पाए जाते हैं? तो यह मैंग्रोव वन पाए जाते हैं तो यह ज्वार भाटे से प्रभावित तटों में पाया जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ज्वार भाटों से प्रभावित तटों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, इनमें से किसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 500 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी होने का गौरव प्राप्त हुआ है? तो यह 500 छक्का लगाने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी होने का गौरव प्राप्त हुआ है तो वह है क्रिस गेल। इसका राइट आंसर होगा option number A, Chris Gayle. Question number बीस है, ट्रैक बॉल निम्नलिखित में से किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो यह ट्रैक बॉल है जो यह श्रेणी में आता है तो यह इनपुट डिवाइस श्रेणी में आता है। इसका राइट आंसर होगा option number C, input device. Question number इक्कीस है, रियो 2016 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में महिलाओं की एकल बैडमिंटन प्रतिस्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता था? तो जो रियो ओलंपिक 2016 ग्रीष्मकालीन हुआ था, इसमें महिलाओं को श्रेणी में एकल बैडमिंटन प्रतिस्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था तो यह कैरोलिना मारिन ने। इसका राइट आंसर होगा option number D, Carolina Marin. Question number बाईस है, एम एस स्वामीनाथन है तो यह एम एस स्वामीनाथन है तो एक कृषि वैज्ञानिक है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कृषि वैज्ञानिक। क्वेश्चन नंबर तेईस है, भारतीय संविधान का इनमें से कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण से संबंधित है? तो यह भारतीय संविधान का अनुच्छेद है तो यह अनुच्छेद उनतीस है जो अल्पसंख्यकों के हित के लिए संबंधित है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद उनतीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, नामद्रोलिंग मठ भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह नामद्रोलिंग मठ यह भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित है। इसका राइट आंसर होगा option number D, Karnataka. Question number पच्चीस है, भारत का एकमात्र नौसेना विमान संग्रहालय इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो जो भारत का एकमात्र नौसेना विमान संग्रहालय है वह स्थित है गोवा में। इसका राइट आंसर होगा option number D, Goa. Question number छब्बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान यूनेस्को का एक विश्व धरोहर है? तो यह धरोहर है तो यह काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है। इसका राइट आंसर होगा option number B, Kaziranga. Question number सत्ताईस है, इनमें से किस पौधे को ग्रीन गोल्ड कहा गया है? तो यह ग्रीन गोल्ड कहा गया है वह पौधा है बांस। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बांस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, भारत के किस वायसराय ने देसी भाषा प्रेस अधिनियम का प्रस्ताव दिया था? तो यह दिया था लॉर्ड लिटन ने। इसका राइट आंसर होगा option number C, Lord Lytton. Question number उनतीस है, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिक्स का सदस्य है? तो यह ब्रिक्स का सदस्य है तो यह ब्राजील है। इसका राइट आंसर होगा option number C, Brazil. Question number तीस है, बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यह बैंक फॉर इंटरने-, इंटरनेशनल सेटलमेंट का यह मुख्यालय यह है तो बसाल में है, बासल में। इसका राइट आंसर होगा option number B, Basel.
क्वेश्चन नंबर इकतीस है, इनमें से किसने V L C C Femina Miss India World 2020 का ताज जीता है? तो यह V L C C Femina Miss India World 2020 का ताज जीता है तो यह जीता है मानसा वाराणसी ने। इसका राइट आंसर होगा option number B Mansa Varanasi. Question number बत्तीस है, संश्लेषित फाइबर आसानी से आग पकड़ लेते हैं, हालांकि फायरमैन की वर्दी को अग्निरोधी बनाने के लिए उस पर किसका प्लास्टिक की कोटिंग की जाती है? तो मेलामाइन का कोटिंग की जाती है। इसका राइट आंसर होगा option number B melamine. Question number तैंतीस है, इनमें से किस जंगल के पौधा या पेड़ों की जड़ें पानी में डूबी होती हैं? तो यह पानी में डूबी होती हैं तो यह मैंग्रोवन वन के। इसका राइट आंसर होगा option number A. Question number चौंतीस है, रात्रि के समय आकाश में मौजूद सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो यह सबसे चमकीला ग्रह है तो यह शुक्र है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी शुक्र। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है? तो भारतीय संविधान के आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है तो यह मौलिक अधिकार को। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मौलिक अधिकार। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, सिंधु सभ्यता के इनमें से किन स्थानों में जलाशयों के साक्ष्य मिले हैं? तो यह मिले हैं तो यह धोलावीरा में। इसका राइट आंसर होगा option number B Dholavira. Question number सैंतीस है, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह राजाजी राष्ट्रीय उद्यान यह स्थित है उत्तराखंड में। इसका राइट आंसर होगा option number D Uttarakhand. Question number अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन सा I S C I I का सही पूर्ण रूप है? तो ये I S C I I का सही पूर्ण रूप है तो यह Indian standard code for information interchange. इसका राइट आंसर होगा option number A. Question number उनचालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? तो यह आउटपुट डिवाइस है तो यह मॉनिटर है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मॉनिटर। और क्वेश्चन नंबर चालीस और आज इस सेट का ये लास्ट क्वेश्चन है, चालीसवां नंबर है, भारत की सबसे बड़ी तटीय खारे पानी की झील इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो यह राज्य है उड़ीसा राज्य में स्थित है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उड़ीसा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आपको इस 40 क्वेश्चन में आपको कितना सही हुआ है वो भी आप बताइएगा। ये आपके शिफ्ट में ये क्वेश्चन था कि नहीं, ये इस शिफ्ट में आप एग्जाम दिए कि नहीं वो भी कमेंट में बताइएगा। तो दोस्तों एक रिक्वेस्ट है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर दीजिए। इस चैनल पर आपको Daily Current Affairs देखने को मिलेगा और इस चैनल पर एक और वीडियो अपलोड किया जाता है जो एडुटेरिया अर्धवार्षिक 2021 का है, जो Current affairs जिसमें 16 प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, हर प्रैक्टिस सेट में 50 क्वेश्चन दिया है, उस उसका सेट कराया जा रहा है, वो नहीं देखे हैं तो वो भी देख लीजिए। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।